समस्कार आप देख रहें MKN News और मैं हूँ शालिनी पांडे 585 में आपका स्वागत है चलिए रुक करते हैं पांच बड़ी खबरों की और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को पीली भीट में BJP प्रत्याशी जतन प्रसाद के समर्तन में एक चुनावी जनसबा को संबोधित किया प्रधान मंत्री ने आज अपनी चुनावी जनसभा से न सर्थ पिलिभीत बलकी तिराई के अन्य सीटों को भी साधने की कोशिश की पिलिभीत की आसपास वाली सीटों में बरेली, शाजहांपर, बदायू और लखीम पुरवर दौरहार सीटे शामिल है प्रधान मंत्री की रैली को देखते हुए बीजबी प्रत्याशी जितन प्रसाद ने कहा कि जनता काफी उत्साहित है प्रधान मिंत्री ने आगे जनसभा को संभोधित करते हुए कहा कि सारी दुनिया की मुश्किलों के बीच भारत ये दिखा रहा है कि उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है भारत जब दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती आर्थिक ताकत बना तो आपको गर्व हुआ हमारे चुन्रयान ने जब चान पत्रंगा फराया तब आपको गर्व हुआ भारत में हुए G20 समेलन की पूरी विश्व में प्रसंसा हो रही है सुनिये आगे प्रदान मिंत्री ने क्या कुछ कहा हम लोग दिश्चित भारत के संकल्प पर काम कर रहे हैं सारी दुनिया की मुश्किलों के बीच भारत ये दिखा रहा है कि उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है आप मुझे बताईए साथ यो भारत जब दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती आर्थिक ताकत बना तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ हमारे चंद्रयान ने जब चांद पर तिरंगा फैराया तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ भारत में हुआ भव्य G20 सम्मेलन की पूरी दुनिया में वहवाई हुई प्रसंचा हुई आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ कभी कॉंग्रेस सरकारे दुनिया से मदद मांगती थी लेकिन कोरोना के महा संकट में भारत ने पूरी दुनिया में दवाईयां भेजी वैक्सीन भेजी ये सुनकर आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ दुनिया में कहीं भी युद्ध का संकट आया हम एक एक भारतिय को सुरक्षीत वापिस लाए अफगानिस्तान से गुरु गर्ण साहब के पवित्र स्वरूवों को भी पूरी स्रद्धा से भारत लाए आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ साथ क्यों जब देश मजबूत होता है तो दुनिया उसकी सुनती है